नमस्कार किसान साथियों, आज हम बात करेंगे fogger वर्सेस स्प्रिंकल्स की। दोस्तों, ये वीडियो में आप जो देख रहे हैं ये स्प्रिंकल्स चले हुए हैं। स्प्रिंकल्स क्या, ये स्प्रे नोजल्स हैं और दूसरे टाइप के होते हैं फोगर्स, जो अभी आप अगली तस्वीरों में देखेंगे। ये fogger होते हैं जो आप बाहर मार्केट से खरीदते हैं, वो fogger होते हैं। ये देखिए, ये लगे होते हैं fogger. ये बहुत ही बारीक, इसके जो छिद्र होते हैं बहुत ही बारीक होते हैं दोस्तों। fogger का काम होता है जी, हवा जो पानी होता है उसको बहुत ही महीन रूप से नीचे छिड़काव करना। ये इतना महीन होता है कि फर्श पे अगर इसके दो छिद्रों को बंद कर दिया जाए तो फर्श पे बिल्कुल भी कीचड़ या बिल्कुल भी पानी आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। और जो पशु आपको देख रहे हैं इनके ऊपर बिल्कुल रुई टाइप सा होता रहेगा और नीचे ठीक ठाक कूलिंग सी भी मेंटेन करके रखेंगे। दोस्तों, ये मई के महीने में तो बिल्कुल कामयाब हैं और लगभग पंद्रह जून तक भी ये कामयाब रहते हैं, क्योंकि उस समय हवा चलती रहती है तो हवा में ये धीरे धीरे काम करते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, जब ये पंद्रह जून के बाद का महीना आता है और पानी गर्म होने पर लगता है तो उस समय बहुत ही, ये देखो आप, ये बिल्कुल ही जो पानी है उसकी वेस्टेज बिल्कुल ही कम कर देते हैं। पर लेकिन जब पंद्रह जून के बाद का मौसम आता है उसमें ये काम नहीं कर सकते, सकते क्योंकि उस समय जो ताप होता है वो बहुत बढ़ जाता है, उमस बहुत बढ़ जाती है। तो ये देखो दोस्तों, ये होती है बनी बनाई kit जो आप ऑनलाइन खरीदते हैं या कहीं से भी बाहर बाजार से खरीदते हैं। ये इस प्रकार से काम करती है। ये आरओ के pipe लगे होते हैं, ये आरओ से रिलेटेड होती है। ये इसमें आरओ की ही motor लगी होती है, जिसकी कॉस्ट लगभग मार्केट में आपको चार हज़ार पैंतालीस सौ रुपये के बीच पड़ती है। जबकि अगर आप इसको खुद अपने घर पर बनाएंगे तो ये इसकी कॉस्ट मात्र एक हज़ार रुपये पड़ती है। किस प्रकार से पड़ती है, आओ मैं आपको बता देता हूँ कि ये आप अपने घर पर होममेड एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये के बीच में किस प्रकार से तैयार कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं किसान साथियों। देखो तो देखो दोस्तों, ये मैंने इसको छोटे से डब्बे में ही फिट कर दिया है और ये मैंने भी आरओ का pipe का थोड़ा सा यूज किया है। इसके आरओ के pipe का साइज एक बटा चार होता है दोस्तों, एक इंच का चौथा भाग। तो दोस्तों, मैंने इस आरओ के pipe को ना यूज करते हुए मैंने जो गैस pipe होता है, जो घरों में सिलेंडरों से चूल्हे तक की सप्लाई होती है, उसमें एक पारदर्शी pipe होता है, वो भी एक बटा चार का ही होता है, उसको यूज किया है दोस्तों। ये जो आप देख रहे हैं, तो ये मेरे को पाँच रुपये पर फिट के हिसाब से मिला है। ये देखो आप देख सकते हैं, मैंने इसके ग्रीस के डब्बे में ही motor को और जो charger है उसको फिट कर दिया है किसान साथियों। तो इसमें एक रेगुलेटर भी मैंने लगाया है, आप देख सकते हैं। इस रेगुलेटर की कॉस्ट सिर्फ साठ रुपये है और आप इससे भी जो ऊपर पानी का वेस्ट है उसको कम कर सकते हैं, या आप अपने मौसम के हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे ही ये देखिए, मोटर की स्पीड को कम ज़्यादा आप इस रेगुलेटर की मदद से कर सकते हैं, जिससे आपका प्रेशर कम या ज़्यादा होता है। किसान साथियों, पहले दो साल पहले इस जो fogger होते थे उनको ही फार्मर फार्मर द्वारा यूज किया जाता था, लेकिन आज ये तकनीक बदल चुकी है। अब इसकी जगह पर sprinkle का यूज किया जाता है, क्योंकि sprinkle पानी तो वेस्ट ज़रूर करते हैं, लेकिन अगला जो जून जुलाई का महीना होता है उसमें जो तपिश होती है, जो ताप होता है, जो उमस होती है, उसको कवर करने के लिए sprinkle ही बेहतर उपाय है। और आगे आगे फार्मरों ने sprinkle को भी रिप्लेस करके ये जो नोजल्स होती हैं, पानी का फ्लो बढ़ाने के लिए जो नोजल्स होती हैं जो खेती के पर्पज़ के लिए यूज की जाती हैं, उनको ही शुरू लगाना शुरू कर दिया है। तो तो देखिए दोस्तों, तो किसान साथियों, जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं, इसमें भी पानी का वेस्ट ज़्यादा नहीं होता। स्प्रिंकल्स या आप इनको स्प्रे नोजल्स कह सकते हैं, इनमें भी लगभग आपका चार घंटे अगर आप चलाते हैं तो लगभग 200 लीटर के आसपास ही पानी की जो लागत होती है वो आएगी। तो दोस्तों, इसके लिए मैं मैंने आपको पहले ही बताया, मैंने कहीं कहीं बीच में आरओ का पाइप यूज किया है, लेकिन इसको आप मेरे पास तो पहले ही पड़ा हुआ था इसलिए मैंने आरओ का लगाया है। बाकी आप इसको जो मैंने पारदर्शी पाइप दिखाया है आपको, उसको लगा सकते हैं। और और टाइटर भी आपको वहीं से मिल जाएंगे, ये वाला पाइप और टाइटर भी इसके साथ में। ये दोस्तों एक बटे चार का पाइप होता है ये, यानी कि इसके अंदर एक बटे चार यानी कि एक इंच का चौथा इंच ही पानी इसमें से निकलेगा। डीजल पाइप भी बोल देते हैं इसको आमतौर पे। तो ये देखो आप, ये मोटर है जो दोस्तों, ये जो आम जो पंप होते हैं किसान जो यूज करते हैं छोटे बैटरी वाले पंपों में ये मोटर आती है दोस्तों। इसकी कॉस्ट सिर्फ ढाई सौ रुपये है, दो सौ पचास रुपये। और ये जो charger है इसकी कॉस्ट एक सौ पचास रुपये है। तो मैंने ये डबल लगाया है क्योंकि मैं दस जो नोजल्स हैं उन तक इसको ले जाना चाहता हूँ। लेकिन अगर आपके पास तीन या चार नोजल्स आप लगाना चाहते हैं तो आप सिंगल बैटरी या सिंगल motor का यूज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिंगल जो motor होती है ये भी आपकी लगभग पाँच नोजलों छः नोजल को बड़े आराम से बढ़िया फ्लो के साथ चलाएगी, कोई बड़ी समस्या नहीं दिखेगी आपको, बिल्कुल भी समस्या नहीं दिखेगी। मैं तो ये कहूँगा यही जो motor होती हैं, यही जो आप kit बाज़ार से ख़रीदते हैं उनमें भी सेम यही motor आती है दोस्तों, जिसकी कॉस्ट मात्र ढाई सौ रुपये होती है। किसान साथियों, अगर आप इसमें बैटरी का यूज भी करना चाहते हैं तो बैटरी का यूज भी कर सकते हैं। और जैसे कि लाइट चली जाती है तो लाइट चलने के बाद चली जाने के बाद भी आपकी motor लगभग दो घंटे इसमें बड़े आराम से रन कर सकती है। अगर आपके बिल ऊपर पंखे भी नहीं चले हैं तब भी आपकी motor चलती रहेगी, क्योंकि ये बैटरी ऑपरेटेड हो जाएगी। इसकी कॉस्ट आठ सौ रुपये होती है, आप सभी को पता होता है। तो आप इसको भी, बैटरी को भी इसमें सीरीज में लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों।
किसान साथियों, ये जो पाइप देख रहे हैं आप, ये नोजल पाइप, ये आता है जो इंजन वाला पंप होता है, जो पीठ पीछे भी लगता है, उसके साथ में आती है। ये तीन जो नोजल्स वाली पाइप बोलती है और ये फोग बनाने के लिए होती है। तो इस ये और ये बैटरी और मोटर और ये चार्जर आपको एक ही शॉप से मिल जाएंगे। पाइप टी और टी और टाइटर दूसरी जो गैस चूल्हे वाली शॉप होती है उनसे मिल जाते हैं जी। पाइप की कॉस्ट अगर आपको पाँच रुपये से दस रुपये पर फिट भी मिल रहा है तब भी आपकी ढाई सौ से पाँच सौ रुपये की कॉस्ट आती है। तो दोस्तों टोटल खर्च आपका एक हज़ार आ जाता है। अगर आप किसी रेयर जगह पर रहते हैं तो भी आपका पंद्रह सौ रुपये खर्च नहीं आएगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूं दोस्तों। आपके fogger System है जो पांच नोजल वाला लगभग एक हज़ार रुपये के अंदर अंदर तैयार हो जाएगा। तो आप किसान साथियों, मैंने ये प्रॉब्लम को खुद फेस किया है। मैंने मैं अपने बाज़ार में गया था, मेरे को वहाँ fogger जो बड़े बनाए थे वो नहीं मिले, ऑनलाइन ही ऑर्डर करने पड़ रहे थे। तो इसलिए मैंने सोचा कि ये एक दूसरे किसान साथी भी इस प्रॉब्लम से जूझ रहे होंगे, तो मैं इसलिए वीडियो बनानी चाहिए। किसान साथियों, अगर आप पानी की वेस्टेज को कम करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन ऑर्डर करके fogger भी मंगवा सकते हैं, तब भी आपकी कॉस्ट इफेक्ट नहीं करेगी, तब भी आपका काम एक हज़ार रुपये में ही चलेगा। इससे आपकी कॉस्ट नहीं बढ़ेगी, क्योंकि ढाई सौ रुपये के आसपास यानी कि दो सौ पचास रुपये के आसपास में ऑनलाइन भी चार से चार पाँच जो fogger हैं वो मिल रहे हैं। तो आप अमेजोन से भी ऑर्डर कर सकते हैं।